अखाड़ा में आज सबसे पहले बात उस महिला की जो पाकिस्तान छोड़कर नेपाल के रस्ते भारत में तो आ गई लेकिन उसके उपर बहुत ज़्यादा सवाल उठे हैं सीमा हैदर की सचन से महबबत की कहानी पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के एंगल तक अब पहुच गई है यही वज़े है कि बॉर्डर पारकर भारत आई सीमा हैदर पर केंद्रिय जाँच एजंसियों और यूपी एटियस ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है अब जाँच एजंसिया सीमा पर लगे जासूसी के आरोपों से लेकर तमाम तरह के एंगल की जाँच में भी जुट गई है इस वक बड़ी ख़बर आ रही है खाड़ा में सीमा हैदर की FIR कॉपी से बड़ी जानकारी अब सामने आई है सीमा हैदर से पुलीस को चार मोबाइल फोन मिले जिसमें से एक मोबाइल फोन तूटा हुआ मिला सीमा हैदर से पाकिस्तानी सिमकार भी बरामद हुआ दावा ये है कि सीमा से जो मोबाइल फोन बरामद हुए उसका डेटा डिलीट कर दिया गया था अब ATS और Noida पुलीस डेटा रिकवर करने में चुटी हुई है तो प्रश्णी ये उठता है कि छुपाना कुछ नहीं था तो डेटा डिलीट क्यों किया फोन क्यों तोड़ दिया ये कौन सा पाकिस्तानी सिम था ये बहुत सारे प्रश्ण आप उठने लगे है अब सीमा के खलाब दर्ज FIR में पुलीस को सीमा के पास क्या कुछ मिला वो आपको बताते हैं देखिए ग्राफिक्स पर नज़र डालिए चार मोबाइल फोन उन्हें मिले हैं साथ ही एक सिम कार्ड मिला है और ये सिम पाकिस्तानी है एक मोबाइल टूटा हुआ मिला है और सबसे बड़ी बात तीन आधार कार्ड मिले हैं छे पास्पोर्ट मिले हैं और उसके साथ ही चार जन्म प्रमान पत्र भी मिले हैं एक परिवार रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के हातों बरामद हुआ है एक मैरेज रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी सीमा हैदर से मिला है जाच एजन्सियों को और FIR में ये सारी बातें दर्ज हैं पांच वैक्सिनेशन कार्ड भी मिले हैं और साथ ही एक बस टिकेट जो काटमंडू से दिल्ली का है इसके साथ ही दो वीडियो के सेट भी सीमा हैदर के पास बरामद हुए जो FIR में दर्ज है एक नैशनल आइडेंटिटी कार्ड NIC जिसे कहा जाता है ये भी सीमा से में दर्ज है अब केंद्रिय जाच एजनसी और UP ATS के सामने सीमा हैदर के मोबाइल फोन की जाच की सबसे बड़ी चुनौती है सूत्रों के मताबिक जाच एजनसी अब इस बात की जाच करेंगी कि सीमा हैदर ने नेपाल में किस नंबर का प्रयोग किया था और किस से बाते की थी इस बात की भी जाच होगी कि सीमा हैदर ने पाकिस्तान में रहते हुए किस मुबाइल से किस मुबाइल नंबर का इस्तमाल किया था और किन लोगों से वो टच में थी और बातचीत कर रही थी इस जात से साफ हो जाएगा कि सीमा हैदर किन किन लोगों के संपर्क में थी सबसे बड़ा प्रश्णी ये उठता है कि डेटा डिलीट क्यों किया गया डेटा डिलीट कब किया गया और कितने फोन से कितने फोन से डेटा डिलीट किया गया दीपक बिश्ट इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं दीपक बताईए FIR से जो जानकारी आई है उसमें फोन और SIM कार्ड के जो questions है जो सवालात है वही पर वो शक के तायरे के अंदर आते हैं क्योंकि marriage registration certificate passport बच्चों के भी हो सकते है उनके हो सकते NIC पाकिस्तान में जारी किया जाता है तीन आधार कार्ड इन्होंने कैसे बनाया कहां बनाया ये प्रशन भी पूछे जाएंगे लेकिन फोन में data delete क्यों किया गया क्या सभी फोन से data deleted था या सिर्फ ये जो SIM कार्ड या एक particular phone से data delete किया गया है लेकि बिल्कुर यही सवाल यहाँ पर ATS की ठीमा कर रही है क्योंकि जो phone का data जिसके अंदर WhatsApp चैट भी थी वो भी delete की गई है और उसे retrieve किया जा रहा है क्योंकि उस चैट में कौन-कौन से number से इनको खंगाला जाएगा उसके अलावा जो phone के पाकिस्तानी SIM को एक्टिवेट करने की कोशिश यहाँ पर ATS की जाएगी ताकि उस पाकिस्तानी SIM में कितने number ऐसे थे जो पाकिस्तान से तालूग रखते हैं उनके बारे में डिटेल यहाँ पर खंगाली जाएगी यह ऐसे सवाल है जिनका जवाब भी सीमा के पास नहीं है क्योंकि सीमा से जब इन सभी चीजियों के बारे में पूछा गा कि वो पाकिस्तानी SIM लेकर यहाँ क्यों दाकिल हुई वहाँ क्यों नहीं रखके आई तो उसने कुछ ऐसा उसका कोई खास जवाब नहीं दिया साथ ही कई सवाल कल भी पूछे गई थे जो उसके वहाँ से आने तक के थे क्योंकि जिस एजेंट ने उसे नेपाल के रास्ते भारत में भारत की बॉर्डर को पार करवाने में मदद की वो एजेंट कौन था क्या वो पाकिस्तानी एजेंट है इसकी जानकारी जुटाई जा रही है अभी तक उसके बारे में पुलिस को या फिर एजेंसियों को कोई जानकारी नहीं मिल पाई है साथ ही जो गुलाम हैदर से उसके रिष्टे थे उनके बारे में पूस्ताच की जा रही है क्योंकि यहाँ पर जो पाकिस्तान में अब तक जो कुछ उसके साथ हुआ है जो उसने यहाँ पर मीडिया के जरिये जैनकारी दी है उन बयानों को यहाँ पर मिलान किया जाएगा क्योंकि काफिर गिरोदाभास उसके बयानों में है अनन और इसी वज़े से ATS की टीमें जब उनके पिता घर में जरूर आगे थे लेकि सुबह साड़े आठ बजे ATS एक बार फिर दोनों को लेकर गई है और उनसे लेकातार पूस्ताच का सिलसला अभी भी जारी है क्योंकि ATS किसी भी चूक में नहीं पढ़ना चाहती जिस तरह से सवाल बन रहे थे कि क्या सीमा वाकि से और राम से जो सीमा दे रही थी वो ऐसा नहीं लग रहा था वो किसी भी चीज से डर रही है या घबरा रही है और वो तो वह कह रही थी कि पुलीस आकर तफ्तिश करें जो भी पूछना चाहे पूछे यही बात सचिन ने भी कबूल करी थी लेकिन और उन्होंने कहा था क कि हम तो पूरी तरह कॉपरेट करने को त्यारे हैं हम तो चाहते है कि हमारी पूरी तरह से आप खंगाल ले हमारे इंटेंशिंस को समझ ले और फिर हमें यह भारत में रहने का मौका दे सीमा ने तो यहां तक हमको कहा था यहां पर अखन यूज 18 इंडिया पर और अ andar में कि मुझे आप कारागार में डाल दें, जेल में डाल दें, लेकिन वापस पाकिस्तान न भीजें। पिर अलग करके किया जाएगा, किस तरीके का information इंसे खंगालने की कोशिश की जारी है, कहाँ पर शक की सुई आकर रुकती है, क्योंकि कई सारी details जो सीमा ने जब जब जग जाहिर की हैं, वही बातें वापस confirm भी हो जाती हैं, reconfirm भी हो जाती हैं, लेकिन क्या इन बातों का व अभी भी उत्तर नहीं मिले हैं, और शायद लगता है जहाँ एजंसिया कन्विंस्ट नहीं है, सीमा हेदर और सचिन मीना के पिता को भी ATS अपने साथ ले गई है, वही सचन पहले से ही ATS आफिस में मौजूद हैं, इस मामले पर सचन के भाई का क्या कहना है, वो भी आपको सुनाते हैं, कितने बज़े पुलीस यहाँ पर कहुंची आग सुगा, सुखे देधात पर रही हैं, पोलीस घरकंदर ही नहीं सबस्के बात कहा हैं, सुखे से चाहो इतिस बात नग उला है, और यह बताया थैंक्या क्या पूस्ता हो थी ना कुछ कुने हैं, दीपक का हमारे साथ इसवक्त मौजूध हैं धीपक तो वहां सचिन के भाई का भी यह कहना है कि ATS वालों ने कहा कि आप MEडिया से बात न करें सचिन हो यह सीमा हो मीडिया से बात न करें दुदू दिन पहले से भी आपकी बात हुई थी उस सीमा के पडोसी हैं उन्होंने भी का दिया था कि सीमा को और सचिन को कि आप मीडिया से बात ना करें ये पुलिस की हिदायत थी या फिर पुलिस सीमा को मीडिया में और ज़्यादा एक्सपोज होते हुए नहीं देखना चाहती थी या फिर बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं मीडिया कर भी हो या फिर सोशल मीडिया पर उनके जो अलग अलग बयान आ रहे थे हर बार बयानों में कहिने कहीं विरुदा बास्ता तो सीमा अगर एक लाइन पर बयान नहीं दे पा रही तो तो वो उसके लिए खतरना था और यहां पर शायद वही हुआ है क्योंकि सीमा ने पिछले जबसे वो यहां पर आई है तब से लगातार बयान दिये थे और उन बयानों में कहीं रोध भास्ता जब वहाँ से आई तो हर किसी ने हमने उनसा हर बार पूछा था तो हर बार कुछ ना कुछ उनके बयानों में बदला ओ दिखा था तो यह हो सकता आ है कि इसी बढ़ सकती हैं आनने जी धन्यवाद दीपक बिश्ट दीपक बिश्ट स्टोरी को बहुत क्लोजली फॉलो करते आ रहे हैं वहीं पाकिस्तान की सरहत पार कर भारत में आई सीमा हैदर की परेशानिया बढ़ती जा रही हैं अगर आप तस्वीरों को देखेंगे जो हम आपको खाड़ा में दिखा रहे हैं सीमा हैदर की तो पाकिस्तान से हिंदुस्तान आते आते और पिछले एक हफ़ता दस दिन के अंदर उनके ट्रांस्वर्मेशन को आप बहुत गोर से नोट कीजेगा कि कैसे वो पहले दिखती थी और भारत में आने के बाद जैसे ही उनको मीडि रूप बदल लिया कैसे अपने आपको भारतिये वेजभूशा और परिधानों में और लुक में ढाल लिया और कह दिया कि अब वो मुस्लमान से हिंदु धर्म अपना चुकी और पूरी तरह से हिंदु बहु की तरह अपने आपको मीडिया के समक्ष पेश कर रही थी इस प पर भी सवाल किये गए कहीं न कहीं अटकरे लगाई जा रही है कि सीमा का भाई खुद पाकिस्तानी सेना में है और आज फिर सीमा हैदर को ATS ओफिस लाया गया है जहां फिर से सीमा का सवालों से सामना हो रहा है पाकिस्तान के सरहत पार कर भारत आई सीमा हैदर और सचिन की लव स्टोरी में जासूसी का एंगल जुर चुका है पब्जी के जरिये प्यार और उस प्यार के खाते भारत तक का सफर सीमा ने बिना किसी दर के तैकर दिया ये बात खुफिया एजेंसियों के गले से नीचे नहीं उतर रही थी केस बीच खुफिया एजेंसियों को जानकारी मिली किस सीमा हैदर के परिवार का सदस्य पाकिस्तानी सेना महे जिसे सुनकर उनका शक और मजबूत हो गया हकीकत क्या है उससे जानने के लिए यूपी एटियस के टीम ग्रेटर मरड़ा में सचिन के घर पहुँची सचिन सीमा और उसके चार बच्चों को अपने साथ ले गई और फिर शुरू हुई सवालों की लंबी फिहरेस्ट सुत्रों के मुताबिक शुरुवाती पूछताश में जो सवाल पूछे गई थी वो कुछ इस तरह थे सीमा हेदर पाकिस्तान से दुबई होते हुए नेपाल और नेपाल से फिर भारत कैसे आई सीमा के पास मोबाइल और उसके नंबर के बारे में पूछा गया सीमा हेदर से उसके पती गुलाम हेदर के बारे में जानकारी ली गई सीमा हैदर के पासपोर्ट, उसके बंचों के पासपोर्ट के बारे में पूछा गया सीमा हैदर और सचिन की पहली मुलाकात के बारे में जाना गया इसके अलावा ATS के टीम ने सीमा से PUBG ग्रूप में सचिन के अलावा कितने लड़कों से बात हुई इसकी जानकारी जुटाई उसके परिवार के बारे में पूछा गया और नेपाल में सचिन के मुलाकात के बारे में भी जाना किस सचिन और सीमा नेपाल में साथ दिन रहे उस दौरान वो नेपाल में कहां कहां गए और किस किस से मिले सीमा हैदर के पूरे परिवार में मा, पिता, भाई, बहन के अलावा कौन-कौन है सीमा के भारत आने के पीछे मकसद क्या सिर्फ सचिन से प्यार है कराची की रहने वाली सीमा हैदर शादी शुदा है और उसके चार बच्चे है सीमा दक्षुनी पाकिस्तान के खैरपुर में रिंद हाजानों गाउं की रहने वाली है इसके अलावा वो पाकिस्तान के दूसरे इलाकों में भी रही तो उससे जुड़े सवाल भी पूछे गए सीमा हैदर सिंध और कराची में कब से कब तक रही सीमा हैदर ने पाकिस्तान में अपना घर किसके जरिये बेचा सीमा को भारत तक आने के लिए रूर्स की सलाह किसने दी सीमा हैदर को भारत की सरहत तक पहुचाने में किसने मदद की भारत से जुड़ी सरहत को पार करते वक्त क्या सीमा की तलाशी भी नी गई अब ऐसे में सबसे बड़ा जो सवाल है वो ये कि सीमा हैदर नेपाल के रास्ते भारत में कैसे दाकिल हो गई क्योंकि भारत नेपाल सीमा पर सश्वस्वे सीमा बलतेनात है और उसके जिम्मेदारी है कि वो आने जाने वालों पर नज़र रखे ऐसे में SSB के जवानों को चक्मा देकर सीमा कैसे निकलाई इन सभी सुरक्षा खान्यों को लेकर एजेंसियों के पीच माथा पच्ची चल रही है फिलहाल ATS ने सीमा, सचिन और उसके पच्चों को धर भेज़ दिया है जिन्हें दुबारा किसी भी वक्त वापस बलाने की बात कही गई आप देख रहे हैं सीमा का पहला स्वरूप और जब भारत में आई कैसे उसका स्वरूप बदला तस्वीरों में शायद आपने नोट किया होगा सीमा से हमने भी पूछा था आप पर जासूसी के आरोप हैं तो उसने एक बात कही कि मैं चार बच्चों के साथ यहां भारत में जासूसी करने क्यों आऊंगी कैसे नेपाल से हिंदुस्तान के अंदर आई पती पतनी और चार बच्चे आए तो शायद सक्की सूई उन पर नागिरी हो यह भी तो हो सकता है उधर सीमा हैदर मामले में बड़ी खबर सामने आ रही है सूत्रों के मताबिक सीमा हैदर का पॉलिग्राफ टेस्ट भी हो सकता है ATS पता लगाने की कोशिश कर रही है कि सीमा प्यार की आड में जासूसी या किसी घलत इराते से तो भारत नहीं आई पॉलिग्राफ टेस्ट का मतलब लाई डिटेक्टर टेस्ट आपने अगर जूट बोला तो वो सूई इशारा कर देगी बहुत सारे प्रश्ण पूछे जाएंगे पहले टेस्ट किया जाएगा कि भाई इनके सच का जो लेवल है हार्ट रेट वो कैसा है ग्राफ में ठीक बताएगा कि नहीं और फिर उनका नाम उनकी उम्र कुछ ऐसे प्रश्ण पूछे जाएंगे जिसके जवाब अभी जग जाहिर है फिर एक पल्स बेस रेशियो तै किया जाएगा और फिर सवाल पूछे जाएंगे और अगर सुई उपर नीचे फ्लक्चुएट होती है यानि कि दाल में कुछ काला है सीमा जूट बोल रही है सच नहीं कह रही तो यह पॉलिग्राफ टेस्ट यानि लाइट डिटेक्टर टेस्ट इसकी भी संभावना है सीमा हैदर इस वक्त एटीएस के रेडार पर है एटीएस सीमा हैदर से पूछ्टाच कर रही है पाकिस्तान से भारत आने वाली जो ठियोरी सीमा हैदर लगातार सुना रही है उस पर किसी को भी विश्वास नहीं हो रहा है सीमा हैदर की पूरी ठियोरी सस्पेंस है प्रस्न चिंद लगा है बहुत बड़ा पाकिस्तान की सीमा ने कैसे की सीमा पा? सीमा पार से आई सीमा की क्या है पूरी हखिकत? पाकिस्तान टू इंडिया वाया दोबई और नेपार सीमा खुलाम हैदर की दिशारी परसबार यह मरसाथ पहली बार आये पिर अच्छा खेल देदे पुराने थे मैं नई थी बबजी में हमारी बहुत अची दोस्ती बन गई है दोस्ती से फिर एक किस में हमारा खुड़ा परफोज हुआ है इन्हों ने मुझे करा मैं इनको करा हम जोने में नम्मर एक चेंज हुए है पाकिस्तान से अपना प्यार पाने के लिए भारत आई सीमा हैदर और सचिन की लब स्टोरी में ट्रैवल हिस्टी के सवाल पर टोटल सस्पेंस है सीमा हैदर भारत कैसे पहुंची सीमा को सीमा पर क्यों नहीं रोका गया क्या बॉर्डर पर सीमा ने बच्चों के हिंदू नाम बताए क्या पाकिस्तान से भारत आना इतना आसान है सीमा हैदर की पूरी कहानी शुरू होती है मोबाइल फोन पर आनलाइन खेले जाने वाले पब जी गेम से सीमा का दावा है कि सेटंबर 2020 में कोरोना के दौरान ग्रेटर नोड़ा का सचिन और कराची की सीमा पहली बार संपर्क में आये थे गेम खेलने के दौरान दोनों अपना माइक्रोफोन आन करके रखते थे गेम खेलते खेलते एक दूसरे से बाते करते थे सीमा के मुताबिक फरवरी 2023 में सीमा ने भारतिय वीजा के लिए अपलाई किया था लेकिन उसे वीजा नहीं मिला इसके बाद सीमा ने नेपाल में सचिन से मिलने का प्लान बनाया सीमा के मताबिक 8 मार्च 2023 को सचिन मेरा दिल्ली के कश्मीरी गेट से बस पकड़ कर काटमांडू के लिए रबाना हुआ था इसी दिन शार्जां से होते हुए सीमा भी फ्लाइट से काटमांडू पहुंची थी सीमा का दावा है कि 10 मार्च 2023 को काटमांडू में दोनों की मुलाकात होई थी काटमांडू में ही दोनों ने शादी की साथ दिन तक सीमा और सचिन काटमांडू के एक होटल में रुके थे यहाँ सीमा और सचिन ने साथ में वीडियो भी बनाये थे और इंस्टाग्राम पर अप्लोड भी किये थे इसके बाद सीमा नेपाल से पाकिस्तान लोट गई थी सीमा के मताबिक करांची लोटने पर सीमा ने सबसे पहले एक ट्रेवल एजेंड से अपना घर बेकवाने के लिए बात की घर बेचने के बाद दस माई को सीमा ने UAE के रास्ते काटमांडू आने के लिए फ्लाइट पकड़े नेपाल पहुंचने के बाद सीमा ने प्राइविट बस से दिल्ली तक का सफर किया सीमा ने भारतीय मीडिया को जो कहानी सुनाई उसके मुताबिक सीमा को डर था कि कहीं वो पकड़ी न जाए इसलिए जब कंड़क्टर ने उससे आईडी मांगी तो उसने अपना नाम सीमा और पती का नाम सचिन बताया सीमा ने बताया कि वो ग्रेटर नोइडा के रभूपूरा में रहती है ग्रेटर नोड़ा पहुँचने के बाद सीमा और सचिन एक किराय के मकान में डेड़ महीने तक रुके सीमा का आईडी कार्ट बनवाने के लिए 29 जून को सचिन बुलंड शेर के एक वकील से मिला लेकिन जब वकील ने सीमा के दस्तावेश देखे तो पाकिस्तानी पासपोर्ट देखकर वो तंग रह गया उसने पुलिस को इसकी सूचना दी जिसके बाद सीमा की गिरफतारी भी हुई हलाकि उसे जमानत मिल गए और इसके बाद ही सीमा ने टीवी चैनल को एक के बाद एक इंटर्वियो देना शुरू कर दिया और ये पूरी कहानी दुनिया के सामने आ गई सीमा के बयानों में विरोधा भास के बाद अब जाच तेज कर दी गई है ATS सीमा से पूछताच कर रही है सीमा पार की सीमा को लेकर एक नई दर्जनों सवाल है और हर सवाल के जवाब की दलाश इस स्वक्त की जा रही है